Hello everyone, welcome to Drans ITC. ये DCA सीरीज का इलेवेंथ वीडियो और माइक्रोसॉफ्ट ऑफिस एक्सेल का थर्ड वीडियो है। जिन लोगों ने अभी पिछला वीडियो नहीं देखा है उन लोगों के लिए आई बटन में साथ ही साथ डिस्क्रिप्शन में लिंक दे रहा हूँ, वहां से भी आप देख सकते हैं। और अगर चैनल को Subscribe नहीं किए हैं तो चैनल को Subscribe बिल्कुल ना करना भूलें, ताकि आपको आने वाले जो वीडियोज हैं वो सीरीज वाइज अपडेट मिलता रहे। तो स्टार्ट करते हैं, एक्सेल ओपन करते हैं और हमने जो पिछला जो फाइल क्रिएट किया था उसको ओपन कर लेते हैं। यही फाइल हमने क्रिएट किया था। अब इसमें थोड़ा बहुत चेंजेस करना है, वो चेंजेस हम लोग जो है कर लेते हैं। सबसे पहले इसमें हमें जो है Short & Filter का इस्तेमाल करना है। तो Short & Filter जो है कभी भी मर्ज वाले सेल पे काम नहीं करता है। तो हमें क्या करना है, मर्ज सेल को यहाँ से अनमर्ज करना है, वापस इसे सिंगल सेल में कन्वर्ट करना है। तो हम क्या करेंगे, यहाँ से मर्ज सेंटर इसको हटाते चले जाएंगे सिंगल सिंगल सेल के ऊपर। एक साथ करेंगे तो वापस से मर्ज हो जाएगा। ये हट गया। अब इस सेल को हमें डिलीट करना है, इसे सेलेक्ट किया और यहाँ पे डिलीट में आए, डिलीट सेल। अब यहाँ पे आ गया शिफ्ट सेल अप, तो हमें नीचे वाले को ऊपर अप करना है, तो हम शिफ्ट सेल अप कर दिए, हट गया। यहाँ पे भी हम क्या करेंगे, इसे शिफ्ट सेल अप करेंगे, डिलीट पे आएंगे, डिलीट सेल अप, उसके बाद सब्जेक्ट में आएंगे, इस पूरे को सेलेक्ट करेंगे और यहाँ पे भी डिलीट करेंगे। ये हो गया। अब इसमें हमें क्या करना है, अब हमें यहाँ पे एक कॉलम ऐड करना है, तो इस वाले को सी पे क्लिक किए, पूरा का पूरा कॉलम सेलेक्ट हो गया। अब यहाँ पे राइट क्लिक करेंगे या तो फिर यहाँ से इंसर्ट करेंगे, ठीक है, इंसर्ट सेल, ठीक है, ये आ गया। अब हम क्या करेंगे, <clears throat> इसको थोड़ा सा रिसाइज करते हैं और यहाँ पे हेडिंग डालते हैं। यहाँ पे हेडिंग हम क्या डालेंगे, यहाँ पे हम एक ऐड कर रहे हैं आधार, ये ऐड हो गया, ठीक है। अब क्या करेंगे कि अब हम यहाँ पे एक और इसमें नंबर डालेंगे। अब पहले हम यहाँ पे आधार में हम नंबर डाल लेते हैं। आधार 12 डिजिट का होता है, तो मैं यहाँ पे 12 डिजिट डाल लेता हूँ, 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 1 2, ये हो गया 12 डिजिट। अब मैं इससे बाहर निकलता हूँ। अब जैसे ही बाहर निकला ये नंबर ऐसे चेंज हो गया है। नॉर्मल सेल में काम कर रहे हैं तो हम वहाँ पे नंबर जो है एक लेवल तक ही लिख सकते हैं। अगर उससे आगे हमको जाना है तो उस टाइम पे हमें वो जो है फॉर्मेट को चेंज करना होगा। जैसे कि अभी हम यहाँ पे काम कर रहे हैं जनरल फॉर्मेट में, ठीक है, तो हमें इसे क्या करना होगा, जनरल फॉर्मेट से इस सारे में हमें फिल करना है, तो हम सारे को सेलेक्ट कर लेंगे और उसके बाद फिर यहाँ पे इसका फॉर्मेट क्या करेंगे, नंबर कर देंगे। नंबर करने के बाद यहाँ पे डेसिमल ऐड हो गया है, डेसिमल को हटा देंगे। यहाँ पे ये 12 डिजिट नंबर आ गया। अब यहाँ पे क्या है कि मैं आपको बता रहा था कि अगर गलती से अगर यहाँ पे मैं 11 डिजिट टाइप कर देता हूँ, बहुत बार होता है कि हमारा जो फोन नंबर है 10 डिजिट का है, लेकिन हम मिस टाइप कर लेते हैं तो 11 हो जाता है या फिर 9 डिजिट हो जाता है। तो उस चीज से बचने के लिए हम लोग क्या करते हैं, हम लोग जो है सेल में वैलिडेशन लगाते हैं, Data Validation का इस्तेमाल करते हैं। तो हम लोग क्या करेंगे, इसको पूरे को सेलेक्ट कर लेंगे, और यहाँ पे डेटा में आएँगे। डेटा में आने के बाद यहाँ पे हम जो है Data Validation में आएँगे, डेटा टूल के अंदर Data Validation में आए, Data Validation को सेलेक्ट किए और उसके बाद यहाँ पे जो अलाउ दिख रहा है उस अलाउ वाले सेक्शन में हम क्या करेंगे, टेक्स्ट का लेंथ ले लेंगे कि हमें टेक्स्ट का लेंथ क्या चाहिए। तो मिनिमम लेंथ पे हमने क्या किया, 12 डाल दिया क्योंकि हमको 12 डिजिट चाहिए, और मैक्सिमम लेंथ में भी हमने क्या किया, 12 डाल दिया, यानी कि हमें एग्जैक्ट 12 ही चाहिए। तो मिनिमम भी 12 और मैक्सिमम भी 12, यानी इससे कम भी नहीं इससे ज्यादा भी नहीं। अब उसके बाद हम यहाँ पे ओके ले लेते हैं, हो गया। अब यहाँ पे हम टाइप करते हैं one two three four five six seven eight nine zero one, और अब यहाँ पे हम जो है 11 डिजिट टाइप किए हैं। अब यहाँ पे इंटर लेते हैं तो यहाँ पे ये लिख रहा है the value you entered is not valid, यानी कि आपने जो वैल्यू डाला है वो सही नहीं है, यानी आपने या तो एक नंबर गलत डाल दिया है, कम डाल दिया या ज्यादा डाल दिया है। तो अब हम यहाँ पे फिर से इंटर करेंगे। अब यहाँ पे हम जो है एक नंबर ऐड करके देखते हैं, यहाँ पे ये ऐड हो गया। यानी कि Data Validation लगाने के बाद ना तो आप कम नंबर डाल सकते हैं ना तो आप ज्यादा नंबर डाल सकते हैं। अब इसको पहले थोड़ा सा अरेंज कर लेते हैं, इसे मैं वापस से अरेंज कर लेता हूँ। होम टैब में आऊंगा, बॉर्डर को थिक बॉर्डर कर लेते हैं, ठीक है। ये सब्जेक्ट वाला सेक्शन है, इसे भी अलग से थिक बॉर्डर कर लेते हैं, ठीक है। ये आ गया, इसको हाईलाइट कर देते हैं थोड़ा सा, यहाँ पे हाईलाइट हो गया ये। अब इस वाले को हम यहाँ पे थोड़ा सा कम कर देते हैं, ठीक है। और साथ ही साथ इसको जो है हम सेंट्राइज कर देते हैं, ये सेंटर हो गया। अब यहाँ पे हम दूसरा फॉर्मूला देखते हैं। तो यहाँ पे सब कुछ ऐड किया हुआ है, लेकिन यहाँ पे एक चीज ऐड नहीं किया हुआ है, वो क्या है, वो है परसेंटेज, ठीक है। परसेंटेज या फिर हम लोग Average बोलते हैं तो Average. तो यहाँ पे मैं दो कॉलम बना रहा हूँ, एक मैथमेटिकल तरीके से बताऊंगा और एक जो है फार्मूला बेस्ड तरीके से बताऊंगा कि यहाँ कैसे हम लोग यहाँ पे Average ले सकते हैं या परसेंटेज ले सकते हैं। तो पहले मैं फार्मूला बेस्ड तरीके से यहाँ पे Average टाइप कर देता हूँ, ये टाइप हो गया। अब ये दोनों का साइज जो है मैं रिसाइज कर लेता हूँ ताकि ये एक ही स्क्रीन में आपको दिख सके। इसे मैं छोटा कर देता हूँ, इसे भी मैं छोटा कर देता हूँ, ये एक ही स्क्रीन में आपको दिख रहा है, ठीक है। इसे भी साथ ही साथ मैं क्या करूंगा, इसके साथ में ऐड कर लूंगा, ये ऐड हो गया। अब क्या करेंगे कि इसके बीच में हम लोग पहले इसे ऑल बॉर्डर कर लेते हैं, उसके बाद फिर इसे सेलेक्ट करके थिक बॉर्डर कर लेते हैं। अब ये अरेंज हो गया अच्छे से। अब क्या करेंगे, हम लोग नीचे भी जो है ऐड कर देंगे बॉर्डर, ऑल बॉर्डर हो गया। फिर वापस यहाँ पे इसे सेलेक्ट करेंगे, थिक बॉर्डर करेंगे। ये सब चीज़ आपको सीखना होगा कि आपको कैसे अरेंज करना है बॉर्डर को, कैसे आपको जो है बॉर्डर को मैनेज करना है। तो आप जितना प्रैक्टिस करेंगे उतना सीखेंगे। अब जैसे कि ये नीचे का एक बॉर्डर कंप्लीट है, तो यहाँ से लेके यहाँ तक सेलेक्ट करेंगे, थिक बॉर्डर लेंगे। अब ये जो है कंप्लीट एक बॉर्डर नीचे भी बन के आ गया, ठीक है। अब आते हैं यहाँ पे हम लोग Average वाले सेक्शन पे, इसको सेंटर कर लेते हैं और इस साथ ही साथ जो है पूरा का पूरा सेल को भी सेंटर कर लेते हैं। ये सेंटर हो गया। अब यहाँ पे हम लोग फॉर्मूला पुट करते हैं Average का। तो फॉर्मूला पुट करने के लिए इक्वल टू टाइप किए, Average लिखें, ठीक है। Average लिखने के बाद हम लोग जो है टैब लिए, अब यहाँ पे क्या करना है, हम दो तरीके से यहाँ पे जो है Average का वैल्यू यहाँ पे डाल सकते हैं। या तो हम जो है वन बाय वन सेल को यहाँ पे इंक्लूड कर सकते हैं, जैसे कि फ़र्स्ट नंबर यहाँ पे हमको देना है तो यहाँ पे एरो से आने के बाद हम यहाँ पे Hindi का थर्टी यानी कि जो डी थ्री सेल है वो हम सेलेक्ट करेंगे। यहाँ पे डी थ्री आपको दिख रहा है, उसके बाद हम कॉमा लेंगे, उसके बाद फिर हम जो है यहाँ पे डी के बाद ई आता है, ई थ्री लेंगे, ठीक है, ई थ्री सेलेक्ट हो गया। फिर यहाँ पे हम जो है एफ थ्री लेंगे, उसके बाद फिर हम लोग जी थ्री लेंगे, उसके बाद हम लोग एच थ्री लेंगे। ये पाँच सब्जेक्ट हमारा सेलेक्ट हो गया। अब उसके बाद हम लोग क्या करेंगे, ब्रैकेट को क्लोज करेंगे और यहाँ पे एंटर करेंगे। रिजल्ट क्या आया, 37.8। अब हम लोग इसको दूसरे तरीके से कैसे यहाँ पे फिल कर सकते हैं, अगर ये पाँच था तो हम वन बाय वन पाँच ले लिए, लेकिन अगर बहुत ज्यादा है तो उस केस में हम लोग क्या करेंगे, तो उस केस में हम लोग यहाँ पे फॉर्मूला में थोड़ा सा एडिट करते हैं, इक्वल टू टाइप करेंगे। इक्वल टू टाइप करने के बाद जो है हम क्या करेंगे, Average लेंगे। Average लेने के बाद टैब लिए यानी कि ब्रैकेट ओपन किए, उसके बाद जो पहला नंबर है उस पहला नंबर का हम यहाँ पे सेल का आईडी डालें। सेल आईडी क्या है, तो उस पहला नंबर है डी, ठीक है, Hindi की Hindi जो है वो डी कॉलम में है, तो हम यहाँ पे डी प्रेस किए। रॉ नंबर मेरा कौन सा है, रॉ नंबर मेरा थ्री है, तो हम रॉ नंबर थ्री पे आए, ठीक है, रॉ नंबर थ्री आए, यानी कि ये हो गया डी और ये हो गया थ्री, तो ये डी थ्री कॉलम हो गया, रॉ हो गया। तो सेल नंबर, सेल आईडी मेरा डी थ्री है। अब यहाँ पे इसके बाद हम क्या करेंगे, सेमी कॉलन ले लेंगे। सेमी कॉलन ले लिए तो ये लॉक हो गया। अब यहाँ पे जो एंड वैल्यू है उसको हम यहाँ पे पुट करेंगे। तो एंड वैल्यू क्या है हमारा, यानी कि एच, एच जो मेरा एस एस टी का जो कॉलम है वो मेरा एंड है, इसके बीच में ही जो है सो है। तो हम सबसे लास्ट वाले पे आएँगे, तो हम यहाँ पे एच प्रेस किए और साथ ही साथ जो मेरा सेल नंबर है यानी कि रॉ का जो नंबर है वो हम यहाँ पे टाइप किए, तो ये आ गया। अब यहाँ पे आप देख रहे हैं कि यहाँ से लेके यहाँ तक ये पूरा का पूरा एक बार में सेलेक्ट हो गया, ठीक है। हम लोग सेमी कॉलन को इस तरह से ले सकते हैं। अब क्या करेंगे कि हम यहाँ पे इसको ब्रैकेट को बंद कर देंगे। ब्रैकेट बंद हो गया, यानी कि अब यहाँ से लेके यहाँ तक का जो एक बार में हमने सेलेक्ट किया वो काम कंप्लीट कर दिए हैं हम शॉर्टकट में। और अब इसको एंटर लेंगे तो अब मेरा जो वैल्यू है यहाँ पे आ गया 37.8, यानी कि एग्जैक्ट वैल्यू पहले भी आया था और अभी भी सेम वैल्यू आया। तो हम दोनों तरीके से यहाँ पे Average निकाल सकते हैं, चाहे तो हम सिंगल सिंगल एक एक सेल को पुट करके निकालें या तो एक बार में पूरा सेल को सेलेक्ट करके निकालें। अब आते हैं मैथमेटिकल तरीके से हम लोग कैसे निकाल सकते हैं। तो यहाँ पे हम आए, सबसे पहले इक्वल टू प्रेस किए। इक्वल टू प्रेस करने के बाद जिस वैल्यू के आधार पे हमें परसेंट निकालना है उस वैल्यू को हम सबसे पहले क्या करेंगे, यहाँ पे पुट करेंगे। तो हमारा जो है ऑब्टेन्ड मार्क, वो हमको चाहिए कि ऑब्टेन्ड मार्क हमारा कितना परसेंट है। तो हमारा ऑब्टेन्ड मार्क क्या है, ऑब्टेन्ड मार्क है हमारा जे नंबर कॉलम हो गया है ये, ठीक है, ये जे नंबर कॉलम हो गया है और रॉ नंबर थ्री हो गया। तो हम यहाँ पे पुट करेंगे value equal to J थ्री, ठीक है, जे थ्री अब सेलेक्ट हो गया है, ये आप देखिए जे थ्री सेलेक्ट हो गया है। अब इसके बाद हम क्या करेंगे, इसमें हम क्या करेंगे, इसको करेंगे इनटू, इनटू का यहाँ पे सिंबल देंगे। उसके बाद फिर हम क्या करेंगे, <clears throat> यहाँ पे हम इसको डिवाइड करेंगे, इंटू करेंगे हंड्रेड से, ये हंड्रेड आ गया, यानी कि हमें हंड्रेड परसेंट से वैल्यू निकालना है, ठीक है। अब इसके बाद क्या करेंगे हम, स्लैश यानी कि डिवाइड का हम यहाँ पे सिंबल डालेंगे। तो डिवाइड का सिंबल डाल दिए। अब डिवाइड का सिंबल डालने के बाद हमें इंटर क्या करना है, फुल मार्क, ठीक है। फुल मार्क हमने कितना रखा है, तो फुल मार्क के लिए हम सेलेक्ट करते हैं आई थ्री, क्यों? क्योंकि I three हमारा जो है ये फुल मार्क का कॉलम है। यहाँ पे हम I three भी ले सकते हैं या फिर हम 500 टाइप करके भी ले सकते हैं। अब यहाँ पे इसको हम एंटर करते हैं, तो ये मैथमेटिकल तरीके से भी जो रिजल्ट आया वो एग्जैक्ट आया। तो अगर आप Average से नहीं निकालना चाहते हैं, आप परसेंट ऐसे भी निकाल सकते हैं और ऐसे भी निकाल सकते हैं। अब क्या करेंगे, दोनों को सेलेक्ट किए और दोनों को हम जो है नीचे तक सेलेक्ट करने के बाद फिल पे आए और फिल पे आने के बाद फिर जो है हम क्या करेंगे, डाउन में हमको जो है फिल करना है तो डाउन में हम क्लिक कर दिए। अब देखिए कि दोनों का दोनों एग्जैक्ट रिजल्ट आया है। तो ये हो गया हमारा Average. अब इसमें हम एक चीज ऐड करते हैं, वो क्या है, फिल्टर। तो हम यहाँ से इसको सेलेक्ट करेंगे हेडिंग को, यहाँ तक हम हेडिंग को सेलेक्ट कर लिए। अब यहाँ पे हम लगा देते हैं फिल्टर, Short Filter में आए और फिल्टर लगा दिए, ये फिल्टर लग गया। अब मान लेते हैं कि हमें जो है इसे रैंक वाइज रखना है या फिर हमें जो है ग्रेड वाइज रखना है, तो हम क्या करेंगे, यहाँ पे ऑब्टेन्ड मार्क जो मेरा आया हुआ है, ऑब्टेन्ड मार्क को हम कर लेंगे लार्जेस्ट टू स्मॉलेस्ट, यानी कि जो सबसे ज्यादा ऑब्टेन्ड मार्क आएगा वो सबसे ऊपर आएगा और जो सबसे कम आएगा वो सबसे नीचे आएगा। तो हम यहाँ पे कर लेते हैं। अब हम यहाँ पे देखते हैं पहले करने से पहले कि यहाँ पे जो है हम देख रहे हैं अमिता वाला जो सेक्शन है वो सबसे ज्यादा है, ठीक है। उसके बाद करण जो है वो सेकंड नंबर पे आ रहा है। तो उसके बाद हम यहाँ पे इसको चेक करते हैं कि ये होता है या नहीं होता है। हम यहाँ पे आए ऑब्टेन मार्क में और उसके बाद लार्जेस्ट टू स्मॉलेस्ट कर दिए। तो ये देखिए यहाँ पे 458 जो नीचे था वो ऊपर आ गया है। अब देखते हैं ये किसका था, अमिता का, यानी कि ये एग्जैक्ट है, सही है। उसके बाद सेकंड नंबर पे हम देखे थे करण कुमार का था, ये यहाँ पे आ गया। अब यहाँ पे जो ग्रेड है ये देखिए यहाँ पे A plus plus A plus B plus B plus B plus B plus ऐसे बन के आ गया। ये तीनों बी प्लस है, लेकिन यहाँ पे जो इसका मार्क्स है वो कम और ज्यादा है, तो सबसे ज्यादा मार्क्स वाला ऊपर है, ये साथ ही साथ बी प्लस है बट सबसे ज्यादा मार्क्स जो है वो ऊपर है। तो ऐसे हम लोग रैंक वाइज निकाल लिए, Average भी उसी हिसाब से यहाँ पे पुट होके आ रहा है, ठीक है। तो इस तरह से एक जो है पूरा रिजल्ट शीट क्रिएट होता है, रिजल्ट शीट तैयार होता है। अब नेक्स्ट जो वीडियो आएगा उसमें मैं जो है अलग सेल लूंगा और अलग डेटा लूंगा और उसमें आपको बताऊंगा कि आगे इसमें हम लोग और क्या-क्या काम करते हैं और क्या-क्या इसका जो है यूजफुल फंक्शन और फॉर्मूलाज है। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।